जय माता दी दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल GYAN DAN में। आज हम चर्चा करेंगे लाल किताब पर आधारित नौ ग्रहों की शांति हेतु कुछ विशेष उपायों की। दोस्तों, जो सामान्य रूप से राशि के हिसाब से आप ये उपाय कर सकते हैं, किसी भी स्थिति में ये उपाय करने योग्य है। दोस्तों दोस्तों आज हम चर्चा करेंगे मिथुन राशि के बारे में। अगर आपकी राशि मिथुन है तो आप क्या उपाय कर सकते हैं, इस बारे में हम चर्चा करेंगे। दोस्तों, अगर आपकी राशि मिथुन है तो दोस्तों आपको बकरी का दान देना बहुत ही शुभ फलदायक होगा। उसके बाद दोस्तों, जो भी नौ दस साल की छोटी छोटी कन्याएं होती है, जिनका पूजन करना आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद साबित होगा, जिसे हम लोग कन्या पूजन भी कहते हैं दोस्तों। दूसरी बात है दोस्तों, अगर आपकी राशि मिथुन है तो दोस्तों आपकी दांतों के अंदर कुछ न कुछ तकलीफ ज़रूर रहती होगी। अगर आपके दांतों में तकलीफ है तो दोस्तों आपको क्या करना है, जो फिटकरी होती है, आप फिटकरी का थोड़ा सा पाउडर बना लीजिए, उसे पीस लीजिए, या जिस भी तरीके से आप कर सकते हैं उसका पाउडर कीजिए, या बना बनाया मार्केट से ले आइए और उस फिटकरी से आप रोज़ाना अपने दांत साफ कीजिए। मतलब कि फिटकरी से आप मंजन कीजिए दोस्तों। चाहे तो आप उसके बाद आपका जो भी पेस्ट या जो भी आप यूज़ करते होंगे उससे अपना ब्रश कर सकते हैं, लेकिन थोड़ी देर बाद कीजिए दोस्तों। 25-30 मिनट का वक्त उस फिटकरी के जो आपने दांत को मंजा है उसे रहने दीजिए। आप कुल्ला कर सकते हैं, उसके बाद अगर आप चाहें तो ब्रश कर सकते हैं। संभव हो सके आपको तो अगर आप अपना नाक बीच में से छिदवा कर उसके अंदर चांदी की तार डालिए दोस्तों, और उस तार को आप छियानवे दिन के बाद निकाल कर फेंक सकते हैं दोस्तों। उसके बाद दोस्तों माँ दुर्गा की उपासना मिथुन राशि के लिए बहुत ही फलदायक सिद्ध होती है दोस्तों। उसके बाद चांदी के सिक्के में छेद कर, या जो सिक्का चांदी का है उसके अंदर छेद है, ऐसे सिक्के को आप दरिया में फेंक दीजिए दोस्तों। दरिया में डाल दीजिए या जो भी ज़्यादा पानी हो, बहता पानी हो, उसमें डाल दीजिए। उसके बाद सबसे बड़ा जो उपाय मिथुन राशि के लिए है दोस्तों, वो तो ये है कि आपको क्या करना है, कुछ कौड़ी है जलाकर उसकी राख आपको जल प्रवाह कर देनी है दोस्तों। करके देखिए दोस्तों, आपको अवश्य लाभ मिलेगा।